हाई गाईज गुड मोर्निंग आज हम बताने जा रहे हैं पास्ट कॉंटिनिवस टेंस सबसी पहली बदाएंगे अस्ट्रक्चर उसके बाद आड़ी उसके बाद कुछ एक्जामपल चलिए दिखते हैं अस्ट्रक्चर है सब्जेक्ट पलस वाज वर पलस बीफोर पलस आप रख सकते हैं नाउन या परनाउन उसके बाद हेल्पिंग वर वाज वर इन दोनों में से एक का प्रयोग करना है चलिए देखते हैं सही प्रयोग कैसे करते हैं I, he, see, it, name के साथ वाज का प्रयोग करेंगे आगे दिखते हैं we, you, they के साथ work के करेंगे, उसके बाद है भर्वे, भर्वे आप लोग जानते हैं कि 5 होता है, इस sentence में before का use होगा, before बनाना बेलकुल असान है, उसमें ing आइड करना है, चली कुछ example देते हैं, go, going, eat, eating, play, playing, etc, उसके बाद है object, अगर हिंदी sentence में object का use हो रहा है, तो ingles sentence में object का use करेंगे, वरना आपका sentence भर्वे ही complete हो जाएगा, उसके बाद ID, ID मिस पहचान, ID है रहा था, रही थी, रहे थे, EDC, चली example, राम एंग्रेजी बोल रहा था, राम वाज अस्पिकिंग इंग्लिस, राम वाज नोट अस्पिकिंग इंग्लिस, वाज राम अस्पिकिंग इंग्लिस, वाज राम नोट अस्पिकिंग इंग्लिस, चली कुछ और आप लोग को example देते हैं, राम घर जा रहा था राम वाज गोईंग टू हाउस वाज सो रही थी सी वाज स्लिपिंग मैं बोल रहा था आई वाज स्पिकिंग वह खेल रही थी सी वाज प्लेइंग इस सारे सेंटेंस आप लोग बिल्कुर असानी से बना सकते